जिला अस्पताल में आँखों के ओपरेशन के बाद बाहर से खरीदते मरीज चश्मा. फिरोजाबाद शहर के जिला अस्पताल स्थित नेत्र रोगविभाग में मरीज को ओपरेशन के बाद चश्में फ्री देने का उप्रसरकार का भी फर्मान है. लेकिन मीडिया सवे में यहां कुछ और ही मामला निकल कर सामने आया बता देखी होने वाले आँखों के ओपरेशन के बाद मरीज को बाहर से 30 रूपे का चश्मा खरीदना पर रहा है इस बारे में कुछ मरीज जो यहां ओपरेशन के बाद चश्मा पहन कर अपनी आखे दिखाने आये थे उनसे बात की गई तो उनका कहना था कि हमें ओपरेशन के बाद चश्मा फ्री नहीं मिला बलकि बाहर से 30 रूपे का खरीदना पड़ा सवाल यह उठता है कि जब चश्मा उपरेशन के बाद यहां से नहीं शूर्ट मिलता है तो आखिर क्यों नहीं दिया जाता वहीं यह संबंद में CM ODA नीथा कुर्श्वेष्ट के C.E.U.G. नंबर पर संपर्किया गया तो बताया गया कि बाद चश्मा आपको कहां से मिला था दुकान से मोल ले के आई हो किते रूपे का तीस रुपेगा आपको यहां होस्पीटल में नहीं दिया गया कोई सब्दा नहीं मिली कहां से आई हैं यह कब आपको आपरेशन हुआ था पट्टी खुल गई यह चस्मा यहीं से मिला आपको कितने की आया है तीस रुपे का यहां पर नहीं मिला आपको जब कि सरकारी में मिलता है कितने रुपे का है यहां पर नहीं दिया गया आपको कहां से आई हो तो यहां क्यों आई थी आख शेक कराने ओपरेशन हुआ आपको आपको अब क्या दिक्कत आ रही आपको अपरेशन ही नहीं यह चैसमा आपको यहीं से मिलाए क्या ना तो मौल मगाया था अच्छा किसे ने इन न से दो सुरुपया दूंगे संवागा सब्सक्राइब और यहां पर यहां पर जिस रगारी होस्पीटल प्रीवाना चाहिए था तो फिरिवाना जानों बेटाम आपका जाना जाना आए आपका जाना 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 पर यह रहां कि हो सुरुपया झात की अवच एिन मेरा मौल, गिस्यों है कैस दो स्वालों प्राइब खिस होस्ऴ किसे य। नौल रका जाए होस्थाइब धू स्वाओब किorkश्ष becomes सब्सक्राइब चक्राइब 6 सुबग